हेलो प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करती हूँ आप सभी बहुत अच्छे होंगे। स्वागत है बच्चों आप सभी का फिर से मेरे YouTube channel Jareda online classes में। बच्चों आज हम सभी सॉल्व करेंगे हमारे विषय गणित सप्ताह 22 कक्षा चार की वर्कशीट। आज का उपविषय है बच्चों गुणा। तो बच्चों वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप सभी जल्दी से जाइए, लाल बटन दबाइए और सभी मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। पहला प्रश्न है बच्चों, पंक्तियों और स्तंभों में स्तंभों में व्यवस्थित फूल और सितारों की कुल संख्या ज्ञात करें। कुल संख्या के लिए बच्चों पंक्तियों की संख्या गुणा स्तंभों की संख्या करेंगे, ठीक है। तो देखिए बच्चों, पंक्तियों की संख्या, पंक्तियाँ कितनी है? एक, दो, तीन, चार। स्तंभों की संख्या कितनी है? एक, दो, तीन, चार, पाँच। तो इसको हमने इससे गुणा किया तो कुल फूल कितने हुए? चार गुणा पाँच, चार गुणा पाँच करेंगे तो बीस, कुल फूल हुए बीस। इसी तरह पंक्तियाँ एक, दो, तीन, चार, पाँच, तो यहाँ लिखेंगे पाँच। स्तंभ एक, दो, तीन, चार, पाँच। कुल सितारे कितने हुए? पाँच को पाँच से गुणा किया, कुल हो गए पच्चीस सितारे। अगला है बच्चों, दी गई वस्तुओं की संख्या को पंक्ति और स्तंभों में अलग-अलग तरीकों से व्यवस्थित करके निम्न तालिका को पूरा करें। एक आपके लिए किया गया है। संकेत पंक्तियों पंक्तियों की संख्या और स्तंभों की संख्या को हमें गुणा करना है। जैसे तीस गेंद है, ठीक है, इसको हमने किया तीस गुणा एक, पंद्रह गुणा दो, दस गुणा तीन, छः गुणा पाँच, इन सभी को गुणा करने पे तीस आई। अठारह पेंसिल के लिए हम पहले करेंगे अठारह गुणा एक, नौ गुणा दो, छः गुणा तीन, तीन गुणा छः। अगर बच्चों आगे भी हमें दिया होता तो दो गुणा नौ, इस तरह से हम इसको करते। छत्तीस टॉफियाँ, इसको छत्तीस गुणा एक, छः गुणा छः, नौ गुणा चार, चार चार गुणा नौ, बारह गुणा तीन, इस तरह से। चालीस बटन है तो चालीस को एक से गुणा करेंगे, आठ गुणा पाँच, बीस गुणा दो और दस गुणा चार, इस तरह से इसे हल करना है। अगला है बच्चों, बारंबार जोड़ विधि द्वारा दिए गए निम्न प्रश्नों को हल करें। एक आपके लिए किया गया है। तीन को तीन से गुणा करो, तीन को तीन से जोड़ो, सभी का जोड़ बराबर आएगा। इसी तरह दो को तीन से गुणा किया, अब जोड़ेंगे दो प्लस दो प्लस दो बराबर छः। छः को पाँच से गुणा किया कितना आया? तीस। तो तीस लाने के लिए छः प्लस छः प्लस छः प्लस छः प्लस छः, तो कितना हो गया? तीस। नौ को सात से करा तिरसठ। अब नौ को करेंगे एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात। कितना हो गया बच्चों? तिरसठ। अगला है चार्ट एक में पाँच और आठ के पहाड़ों का जोड़ करके तेरह का पहाड़ा बनाकर दिखाया गया है। इसी तरह चार्ट दो में किन्हीं दो पहाड़ों का जोड़ करके पंद्रह का पहाड़ा बनाते हुए तालिका को पूरी करें। तो देखिए बच्चों, यहाँ पे आपको चार्ट एक में पाँच और आठ का पहाड़ा बना करके दिखाया गया है, ठीक है। दूसरे चार्ट में आपको दो पहाड़ों का जोड़ करके पंद्रह का पहाड़ा बनाना है। तो जैसे पाँच को आठ से जोड़ा तेरह, दस को सोलह से जोड़ा छब्बीस, पंद्रह को चौबीस से जोड़ा उनतालीस। तो अब इधर देखिए बीस को बत्तीस से जोड़ा बावन, पच्चीस को चालीस में जोड़ा पैंसठ। यहाँ बच्चों पाँच का पहाड़ा लिख रहे हैं, यहाँ आठ का, तो यहाँ तेरह का खुद बनता जा रहा है। तीस, पैंतीस, अड़तालीस और छप्पन, इनको जोड़ जोड़ के हम लिख रहे हैं अठहत्तर और इक्यानवे। अब पंद्रह का पहाड़ा बनाना है तो यहाँ दस का पहाड़ा और ये पाँच का पहाड़ा। दस, बीस, तीस, चालीस, पचास, साठ, सत्तर, पाँच, दस, पंद्रह, बीस, पच्चीस, तीस, पैंतीस। ये कितने हो गए? पंद्रह, तीस, पैंतालीस, साठ, पचहत्तर, नब्बे, एक सौ पाँच। ठीक है बच्चों, अगला है लंबी गुणन विधि का प्रयोग करके निम्न प्रश्नों को हल करें। अब देखिए बच्चों, इसे हमें हल करना है, ठीक है। पैंसठ को पैंतीस से गुणा करेंगे तो ये आएगा तीन तीन सौ पच्चीस। अब तीन को पाँच से करेंगे पंद्रह, पाँच हासिल एक, तीन को छः अट्ठारह और एक उन्नीस, तो ये हो जाएगा बाईस पिचहत्तर। अगला है एक सौ दो को उनतालीस से गुणा करेंगे, नौ को दो से किया अठारह, हासिल एक एक और एक नौ। तीन को दो से किया छः, तीन को ज़ीरो से ज़ीरो, तीन को तीन से तीन, तो यहाँ आ जाएगा उनतालीस अठहत्तर। तो ये लंबी गुणन विधि से इसको हमने हल किया। अगला है जीवन कौशल तापमान। नीचे दिए गए थर्मामीटर में फ़ारेनहाइट पैमाने व सेल्सियस पैमाने पर कौन-कौन से तापमान डिग्री दिए गए हैं, तो हमें बताना है। देखिए फ़ारेनहाइट पे हमें दिया गया है चौरानवे, छियानवे, अट्ठानवे, सौ, एक सौ दो, एक सौ चार, एक सौ छः और एक सौ आठ। सेल्सियस पैमाने पर दिया गया है पैंतीस, छत्तीस, सैंतीस, अड़तीस, उनतालीस, चालीस, इकतालीस और बयालीस। मानव शरीर का सामान्य तापमान कितना होता है? तो बच्चों मानव शरीर का सामान्य तापमान होता है सैंतीस डिग्री सेल्सियस या अट्ठानवे पॉइंट डिग्री फ़ारेनहाइट। अपने शरीर का तापमान मापकर उपयुक्त पुस्तिका में लिखें। तो जैसे बच्चों मेरे जो शरीर है उसका तापमान है अट्ठानवे पॉइंट छः डिग्री फ़ारेनहाइट। अगला है बच्चों, यदि थर्मामीटर से मापने पर आपके शरीर का तापमान सौ डिग्री फ़ारेनहाइट आता है तो इसका क्या अर्थ है? इसका अर्थ है व्यक्ति को बुखार है। अगला है बच्चों जीवन संस्कार शाला, छोटी छोटी पर बड़ी बातें। हम अपने विचारों के वशीभूत हैं। अगर हम अपनी सोच नहीं बदल सकते तो हम कुछ भी नहीं बदल सकते। खाद्य रंग पीला, पीले रंग का खाद्य पदार्थ खाएं। उदाहरण के लिए केला, पीली दाल आदि। परिवार के साथ समय खेल, टिक टैक टो, चिड़िया उड़, अपने परिवार और दोस्तों के साथ खेलें। गतिविधि, पौधी, पौधों को पानी देना। दैनिक दिनचर्या, निम्नलिखित आदतों को अपनी दिनचर्या में शामिल करें। अपने माता-पिता का अभिवादन करके अपने दिन की शुरुआत करें। अपने दांतों को प्रतिदिन दिन में दो बार ब्रश करें। प्रतिदिन स्नान करें। खूब पानी पिएं और संतुलित आहार लें। अपने चेहरे को छूने से बचें और अपने हाथों को बार-बार धोएं। अपना गृह कार्य समय पर पूरा करें। तो बच्चों इस तरह से आप सभी को अपनी WORKSHEET को हल करना है। उम्मीद करती हूँ बच्चों आप सभी को अच्छे से समझ में आया होगा। बच्चों अगर आप सभी को मेरा वीडियो अच्छा लगा है तो आप सभी लाइक बटन दबा करके वीडियो को ज़रूर लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें और नीचे दिए कमेंट बॉक्स में मुझे कमेंट ज़रूर लिख कर बताएं कि आप सभी को मेरा वीडियो कैसा लगा।
और बच्चों, जिन्होंने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, जल्दी से जाइए, लाल बटन दबाइए और सभी मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। आप सभी बच्चों का वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।